आप देख रहे हैं भी एच पीजी न्यूज़ कावड़ी आत्रा सुरू होने वाली है कावड़ी आत्रा से पहले ठीक जो एक परमान जारी हुआ कि फल और रेडी जो है पट्री पे जो है लोग अपना नाम लगाएंगे खास कर मुसलिम उसके बाद अब यह लगता है कि जो उत्तरप्रदिस के सरकार ने जो एंडिय में भी जो है फूट डाल दिया उन्हें भी तोड़ने के रहाब है क्योंकि एंडिय के साथ जो गटक दल है चाहे वह आरेलडी हो चाहे वह जेडी हो वह भी उन्होंने भी जो इस समर्थन का इस से बाद चीट करेंगे यह क्या चाहते हैं सर पहले तुस्वागत आपका बहुत बहुत दन्यवाद जुनेद भाई क्या कहेंगे फरमान जो जारी हुआ है किस तरीके से देखते इसका क्या माइन है देखे जुनेद भाई चूकि मैं पश्ची मुत्तरपरदेश से हूं मु जेते हैं और शिवराती वाले दिन जो भी उनका अस्थान है वहाँ पर जाके वह उसको जो है चड़ाते हैं अगर आप मुझे फन्नगर की बात करें जैसे ही कावडिया हर्दवार से चलते हैं तो हर्दवार से वेरूड की होते हुए मुझे फन्नगर जिले में एंट्री क कावडियाओं की जिस तरीके से सेवा करती हैं देखें बिल्कुल सचाई से बता रहां मुझे सेवा करते हैं और मैं बताओ मुझे फन्नगर के अंदर मिनाक्सी चोक का आप में नाम सुना होगा अगर आप मिनाक्सी चोक से थोड़ा आगे बढ़ेंगे तो खाला पार एक आती है जो मुसलिम बहुले छेतर है और मेरा भी कहीं साल का नुबाव है कि जब कावड यात्री जो है सीव चोक और मिनाक्षी चोक से आगे बढ़ते हैं तो मुसलमान लोग तो वहाँ पर जो है लंगर लगाते हैं उनकी सेवा करते हैं और जुनेद भाई मैं आपको बात ब क्रोड लोग लगबग एक हजार क्रोड रुपे इनकी भगती में खर्च करते हैं मुझे पनगर के लोग लेकिन इस तरीके से आप इस कावड यात्रा को भी हिंदू-मुसलिम का रंग दे देंगे आप इस तरीके का फर्मान जारी कर देंगे बैं मैं तो अपने आप में सर का सारा अच्छा ऐसा क्यों करा जा रहा जुनेद भाई आप तो एक युवा पत्रकार है आपको भी पता होगा ऐसा क्यों करा जा रहा एसा इस वह से करा जा रहा कि जो बोले के भगत आते हैं उनकी पवितरता बरकरार रहे हैं और पवितरता यानिकी जो मुसलिम लोग है मुस्लिम लोग से कुछ खरीद हैंके किसी दाविय के ऊपर खाना कहेंगे किसी aoटल में hahaha करेंगे तो क्या मुसलिम लोग ही भोलो की जो है पवित्रता बंग करेंगे क्या मुसलमानों से हिंदों की पवित्रता बंग होगी और आने वाले टैम में हिंदों से आप में बहुत ही गंबीर बहुत ही सोचने हैं बाट ने कोशिच की जा रहे गा आपस में फिर से एक बार क्यों आपको नहीं लगता बही मुझे एक बात बताओ अब तक यह कावड यातरी चलते नहीं थे क्या अब से पहले ऐसा फरमान क्यों नहीं जारी हुआ और जब यह की चलती थी लेकिन अब जब से बाटे जन्ता पार्टी की सकार हुए और खास तरसे यह पी चार्टे सबसे बड़ी पार्टी और हमारे चेतर से ऐसे ऐसे नेता निकल गे जुनेद भाई अगर बताऊं वे गांग के अंदर परधान बनने लायक नहीं थे लेकिन वे सांसद बन गे वे जो है केंदर में मंत्री बन गे लेकिन ऐसा केवल और केवल हिंदु मुस्लिंग के दंगे से हुआ उनमें नेताओं का बला हुआ एक भी पस्ची मुत्तरपर्देश के लोगा को कोई बला हो तो आप मुझे बता दो अब पस्ची मुत्तरपर्देश के लोग इस बात को बली बात ही समझगे इस फरमान से टूटे के क्या एंडिया घटक दल चोजा जेडी हो चाए आर बिल्कुल बिल्कुल बही एक बात बताओ अगर आप या जटके और मुसलमनों के ऊपर जो है राजनीती कर रही क्या आरेलडी वालों को नहीं दीखता अगर इस टाइप के जो है फरमान जारी होंगे तो क्या मुस्लिम समाज उनको बोर्ट दे पाएगा दुरबाग्गे ह या हमारे समाज का कि यहाँ पर राजनीती जाती धर्म संपड़ाई के नाम पर हो रही तो कहीं ने कहीं यह तो एक सामाजिक सद्वाव बिगाडने का एक तरीका है और खास दोर से बारते जनता पार्टी वाले लोग इस बात को बोल ले कि भाई इस से कानून ववस्ता को करने में मदद मिलेगी जबकि डोक्टर कुल्दीक मलीक इस बात को कह रहा कि ऐसे फरमानों से तो कहीं ने कहीं आप कानून ववस्ता को बिगाडना चारे और आप दोबारस है पस्ची मुत्तर परदेश के लोगों को हिंदू मुस्लिम करके हिंदू मुस्लिम के दंगे में जो है उनको डालना चारे लेकिन मैं धन्यवाद दूँ जिस तरीके से फरमाना आया और जिस तरीके का विरोध पस्ची मुत्तर परदेश के लोग कर रहे भाई मेरा तो दिल दिल गदगद है और कम से कमीन है भारते जनता पार्टी वालों को ये समझना चीए कि जिस तरीक लेकिन अभी भी मुझे ऐसा लग रहा ये चांट इन्हें सबक नी सिखाया अगर भारते जनता पार्टी वाले इसी तरीके के फरमान जाजी करते रहेंगे तो आने वाले समय में देरा ध्यान दे बहुत गंबीर बात बोलड़ा ग्रहमंत्री है मारे अमित साजी दो-तीन सा बोल देखिए देश कांग्रेश मुक्त कर देंगे ओक इसी तरीके फर्मान आप जाजी करते रहें तो यह देश बारते जंता पार्टी मुक्त ना हो जाए आपको इस बारे में सोचना पड़ेगा और आप हिंदू मुस्लिम की बात करते हैं अरे डोक्तर कुलदीप मलीक से पूछ के देखो ये उपर बेटी और रोटी का दिस्ता जोड़ते हैं और नीचे ये हमें आपस में लड़वाते हैं ये अंग्रेजों की तरीके से फूट डालो सासन करो की नीटी पर चलते हैं लेकिन डोक्तर कुलदीप मलीक को फकर है कि अब हिंदूस्तान के 143 करोड़ लोग इस बारते जनता पार्टी को बहुत अच्छे से समझ चुके इस फरमान के बाद कि आपने इस फरमान के बाद सो कहीं नहीं हमें साह बने अब वह खत्र में डाल दे योगी जी इस परमान से क्या लगता है देखे सिरिमान जी जहां तक योगी जी की बात है बहुत्तर परदेश के अंदर योगी जी के बर दस परसंसक है अब आप यह पूछना कि परसंसक हूं या नहीं हूं लेकिन जिस तरीके से उत्तर पर भाई आप एक बात बताओ मैं जगे जगे कल से कहीं जगे यह बात बोल चू का अभी हमारे हां इंदूस्तान के इंदर साधी हुई उस साधी में सारे के सारे नेता हुझे सारे भी नेता कदम ताल करी वहाँ पर क्या मुस्लिम लोग खाना बनाने वाले नहीं थे खाना प्रोशने वाले नहीं थे आप ऐसे इंदु मुस्लिम करके देश को कहा लेकर जाना चारे मैं तो एक एक्जामपी लोड दे रहा रावन जो यह होता है रामैन होती है दसेरे के उपलक्स में वहाँ पर समाज के लोग करते हैं मैंने देखा है जो कपड वे कलाकार पैंते में कपड़े सब्सक्राय का काम मुस्लिम समाज के लोग करते हैं इसका मतलब वहाँ कभी तता कहां गही और जहां vocal Choi कावड यात्री की बात है देखो यह हो सके कुछ हिंदू संगटन में जिस बातसा नाराज हो मैं तो यह कह रहा जितने कावड यात्री है उन्हें सब इसे ज्यादेतर तो जो यह नसा करते है नसे का सेवन करते है एक एक किलो मीटर पे दारू के ठेके च्खुलडे आप जो है आप उत्रा खंड की बात करो अर्दुवार सा आगे जितना भी आईवे है एक दो किलो मीटर की डिस्टेंस आपको कहीनी मिलने की जहां दारू का ठेका नच खुलडा हो और वहां से जो है दारू वे जो है प्रदान मंतरी बने जो इन्होंने दो हजार दस में वादे किये थे महाई का मुद्दा वरश्चाचार का मुद्दा का मुद्दा राजनिती मैं परादी करन का मुद्दा स्मार्ट सिटी का मुद्दा बुलट ट्रेन का मुद्दा किसानों की हमदनी दुगनी का मुद्दा जो है युवाओं को रोजगार देने का मुद्दा ये सारे के सारे मुद्दों चुकि पब्लिक इन मुद्दों पर न बोल सके कहीने कहीन इस वजए से हिंदु मुस्लिम कि जंजाल में और मैं तो कह रहा अभी रिसेंटली दस विधान सभा सीटों के उपर चुना होने वाले अब इनका टाइट वी फिस कर दी लोग सभा चुनाओ में यह समझगे बात यह दस सीटों के लिए मैं तयार कर रहें लेकिन जो इनकी स्टेट जी यह इस्टेट जी गलत है जुनेद भाई हिंदूस्तान के लोग इस बात को लिख लै कि अभी दस सीटों पर चुनाओ होंगे भारत्य जंता पार्टी तो यह इंदू-मुस्लिम का काड खेलना चारी लेकिन यह काड़ भारत्य जंता पार्टी को उल्टा पड़ेगा और इनका सुपड़ा साफ हो जाएगा और इसके बाद 2027 में फिर चुनावारे भारत्य जंता पार्टी वालों को मेरी सलाह है आपको देश के अंदर हम कुछ काम मैं भी बोलता हूं मैं भी का परिवर्टन के लिए इन्होंने बड़े-बड़े वादे करें लेकिन ऐसा कुछ काम हो है नहीं क्या परिवर्टन कर दिया आ रहे हैं इन्होंने तो केवल और केवल जुनेद भाई नफरत बढ़ा दी और आप नफरत बढ़ाओ देखो यह जो देश है परिवार की तरी यू यूव्य नहीं समाना की बता करनी चाहिए इस सरकार से 1 थे सब लोग नागे स्बाटा को समंझे सरकार को कहीं समानता की बात करनी फूट को बढ़ावा देगी तो ये काम कैसे चलेगा और मैं कहरा कि आप तो यह जाती धर्म पे कुछ दिनों तक के लिए तो आप अपनी राजनीतिक रोटिया सेख सकते हैं लेकिन आने वाले टैम में इसके जो दूरगामी पर नाम होंगे वे बहुत ही खतरनाक साबित हमारे चेत के पच्ची मुत्तरपरदेश के बच्चे जो युवा होते थे वो जब चलते थे तो धर्ती हिलती थी अब जुनेद भाई मैं बता रहा चुकि मैं तो अलग-अलग युवा के बीच में रहता हूं अगर एक गंटा युवा अभी मैं सामली के अंदर था चार द पीने के लिए पानी नी चोड़ा खाने के लिए सुद्गादा नी चोड़ा सिक्साव वस्ता अच्छी नी चोड़ी और कहीं ने कहीं युवाओं को इस तरीके साप पतवरस्ट करेंगे उन्हें जो है धरम के जंजाल में फसाएंगे और जुनेद भाई ये गंबिर बात क हिंदुस्तान के लोग जब इस कालखंड का इत्यास लिखा जाएगा तो बारते जंता पार्टी जो हम हिंदु वादी पार्टी बोलते हैं हिंदू के लिए सबसे ज़्यादे नुक्सान पोचाने वाली पार्टी के रूप में सामिल होगी जो काम ही नहीं करने थे याद द करना था आपको देंडर के अंदर को शुदाओं को सुधार ना था आपको देश के अंदर में रोजगाई खतम करना था आपको ऊंदर दिगरा कुछ चाहरा वाथ काम मेरी बात आद जिस तरीके से आक दारें टी टीबखान के ओ अधर दारू के अंदर जो एक खोल लगके और दरम की अपिम प्याइजा रही अगर अच्छा रोजगार मिलता उनका स्वास अच्छा होता यह देश तव्विस गुरू बनता पहले और अग्जयब के गुलाम था बावर गुलाम था मुगलम गुलाम ता वाजात कर दिये नह कि सुन को तो बताओ यह थैं बारते जन्ता पाटी वालों कि सुन यह जब यह दमारर तो मुझे याशा लगया जब परदान मंतुरी भासन दे रहे नहीं परदान मंत्रिक पर नहीं सुन सुनता हिं आरे एक बात बताओ सब्सक्राइअ घए पुर इस सातुन परदान मंत्री जी की जो दिखाना चाहता हो नहें नहीं तब मोधी जी नहीं नहीं तो जनता जागी आप तो जनता जागी मोधी जी ने तो सब सोगे थे लेकिन अब मैं जाए तो मतलब जब मैं सोचता हूँ यह तो जनता जाग उठी और जनता जाग गी अभी देखो न अभी क्या हो रहा था लोग सब अगे चुनाओं में अब की बार फिर से मोधी सरकार 400 पार 400 पार 400 पार क्या करा जनता ने तो यह जनता सो रिया कर दिए अगर आप इस तरीके की बात करेंगे जनता कहीन है जांग और ढूक्तर कूल्दीप मले को फक्र है कि देश की राजणिती में और शिक्साओं स्वस्का गिरते वहां स्वस्क्राब होते बात बेरोजगारी की बात हो और जो नकली मुद्दे है जाती के धर्म के संपर्दाई के मंदिर के मस्जिद के ये सारे के सारे मुद्दे खतम हो तो कहीं ने कहीं जनता अब असली मुद्दों की तरह बढ़ रही जभी तो इनकी फूंक निकाल दिया अगर लाश्ट में इस परवान से एक नेता दे रहा योगी जी इनके चंगुल में नफसे पूरे जो है उत्तर पर देश के जो पच्चीस करोड़ लोग है आपको अपना बहुत पिजया नेता मान ले आप किरपा करके इनके चंगुल में नफसे और कहीं ने कहीं आप पर देश के हित में फैसला करें ऐसे जो फैसले आपको सोड टर्म में इसके कुछ लाब हो सकते है लेकिन लोग टर्म में आपको इसके कुछ लाब नी होने के देश को इसका कुछ लाब नी होने का समाज को इसका कुछ लाब नी होने का और फिर कह रहा देश के अंदर जो ताना बाना हमारा है हिंदू, मुस्लिम, सी, किस यह चार जो धरम के लोग हैं ये समझो पस्चिमुत्तरपरदेश की बासा में बता रहा है जो छार पाई होती है जो होती हुआ है यह चार पाई है अगर एक पाया भी दगमगाए जगा तो ये खाट धरासाई हो जाएगी तो चारे पाओं को आपको मजबूत करके चलना है और आप तो ये कहते हैं ना सब का साथ सब का विकास और फिर सब का विश्वास तो मोदी जी और योगी जी के लिए मेरी ये सला है कि जो आप कहते हैं आप उसे अमली ज कामा पहला है आप उसको करके दिखाए सब का आप साथ ले सब का विकास करें और सब का विश्वास जीतें ऐसी मैं आदर्निया परदानमंत्री और आदर्निया मुख्यमंत्री जी को यह सला दे रहा हो सके मेरी आवाज उन तक पूंचेगी और वे इस परकाम करेंगे चलिए आपको क्या लगता ही है जो फर्मान आया यह वाओ के दिमाज में किस तरह के से बात डाली जा रही है आप हमें जुरूर बताए तब तक के लिए धन्यवाज़े रोस की ताज़ा खबरे सुनने के लिए सस्क्राइब करें बी एच्पीसी निउस चैनल साथी रोस के नोटि